Hello friends, welcome back to my channel. मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए कढ़ी की रेसिपी। इस कढ़ी को बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही ईजिली बना सकते हैं आप, और साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है, आप देख सकते हैं। और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए कढ़ी बनाना शुरू करते हैं। तो कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन लेंगे और बेसन छान लेंगे और बेसन में हम मिला लेंगे जीरा, हींग, नमक और हल्दी। और उसके बाद हमें बेसन को अच्छे से फेंटना है। बेसन को देर तक फेंटना है। जब बड़ी फूलती है ना कढ़ी में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चेक करने के लिए कि हमारा बेसन अच्छे से फेंट चुका है, इसको हम थोड़ा सा एक कटोरी में पानी लेंगे और उसके बाद ऐसे डाल के देखेंगे। और अगर बेसन का बैटर जो है ऊपर आ जाता है इस तरीके से आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। अगर ऊपर आ, आ जाता है तो इसका मतलब कि हमारा जो बैटर है वो अच्छे से फेंट चुका है। तो ये बड़ी के लिए तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, बेसन को रख देंगे और उसके बाद हम चढ़ा देंगे कढ़ाई। और कढ़ाई चढ़ाने के बाद डाल डाल देंगे सरसों का तेल। मैंने सरसों का तेल डाला है। उसके बाद हम बड़ी को छान लेंगे। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे करते हुए बड़ी को हम छान लेंगे। ये देखिए एकदम अच्छे से बेसन फेंटा हुआ है, तो जो बड़ी है कुछ ऐसे हो जाएगी। तो हम बड़ी को छान लेते हैं और उसके बाद जब कलर थोड़ा ऐसे हो जाए, ब्राउन हो जाए, तो हम बड़ी को निकाल लेंगे। बाकी की सारे सारी जो बड़ी है वैसे ही छान लेंगे। और अब हम कढ़ी बनाने के लिए बेसन को घोल लेंगे। ध्यान रखिएगा, कढ़ी जब पकती है तो गाढ़ी होती है, तो जो हमें इस घोल को बनाना है, बेसन के घोल को, ये हमें पतला ही बनाना है। तो आपको जितनी क्वांटिटी में चाहिए आप उतना बेसन ले सकते हैं। और अब मैंने गैस पे चढ़ा दिया कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिया मैंने सरसों का तेल और मैंने तड़का लगा दिया। तो तड़के में मैंने डाला है मेथी और कड़ी पत्ता और लहसुन लहसुन, अदरक और ये हरी मिर्च और प्याज। तो मैंने इन सब का तड़का लगा दिया। उसके बाद मैंने एक चम्मच हल्दी घोल लिया है, ये देखिए, और हल्दी मैंने डाल दिया है और हल्दी को अच्छे से हम पका लेंगे। तो यहाँ पे मैं हल्दी को पका लेती हूँ। ये देखिए, तो ये हमारा जो हल्दी है अच्छे से पक गया है क्योंकि तेल जो है अलग हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तेल बिल्कुल अच्छे से अलग हो गया है। तो अब मैंने जो बेसन का घोल बनाया था मैंने उसे डाल दिया है और कढ़ी को लगातार चलाया जाता है। अगर बीच में आप रुकेंगे तो उसकी गुठलियाँ बन जाएगी, कढ़ी फट सकती है। तो आप ध्यान रखिएगा, मीडियम टू हाई फ्लेम करते हुए कढ़ी को हमें अच्छे से पका लेना है। और जब पक जाएगी तो कढ़ी इस तरीके से गाढ़ी हो जाएगी। आप देख सकते हैं कढ़ी हमारी थिक हो चुकी है। तो लास्ट में हम क्या करेंगे, डाल देंगे नमक और गैस बंद कर देंगे। नमक मैंने इसलिए लास्ट में डाला है, कभी-कभी क्या होता है कि कढ़ी में नमक डालते ही कढ़ी फट जाती है। तो मैंने इसलिए गैस बंद करके और नमक डाल दिया है और नमक डाल के हमने अच्छे से मिला दिया। उसके बाद मैंने जो बड़ी छान के रखी थी, मैंने बड़ी डाल दी है और उसके बाद दही फेंट के और दही को मैंने कढ़ी में मिला दिया है और इसके बाद हम मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे ताकि जो बड़ी है अच्छे से फूल जाए। और अगर आपको इसमें तड़का लगाना है तो आप इसमें तड़का भी लगा सकते हैं। तड़का लगाने से कढ़ी का कलर जो है और भी चेंज हो जाएगा। तो तड़के में आप सूखी लाल मिर्च जो खड़ी आती है वो डाल सकते हैं, राई डाल सकते हैं, कड़ी पत्ता डाल सकते हैं और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं तड़के में। तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी दिखेगी। तो ये हमारा कढ़ी चावल बिल्कुल तैयार है, बिल्कुल देहाती स्टाइल से मैंने बनाया है। तो अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।